सरस्वती आज आंसर राइटिंग से क्लास है, ज्वाइन करना क्या मेरी आवाज़ आ रही है मेरे प्यारे प्यारे लालू? Can you hear me? क्या आप सुन पा रहे हैं? ले भाई, हेलो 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 हेलो, क्या आप सुन पा रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे लालू? क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? Yes no? क्या मेरी आवाज़ आ रही है सभी को? Yes no? आ नहीं रहा? क्या मैंने दूसरे वाले पे तो नहीं कर दिया? क्या मेरी आवाज़ आ रही है? लिंक से करो, हाँ ये लाइव आ रहा है ना। क्या मेरी आवाज़ आ रही है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? क्या मेरी आवाज़ एकदम साफ है? Thank you, God bless, thank you, thank you. चलिए शुरुआत करते हैं। सरस्वती माता का नंदन करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। बहुत खुश रहिए, बहुत आनंद में रहिए, आप लोगों पर सरस्वती माता माता की कृपा बनी रहे। कल हमने भूटान तक कर लिया था, मुझे लग रहा है। क्या हमने मेरे प्यारे प्यारे बच्चों भूटान तक कर लिया था? क्या हमने बांग्लादेश तक कर लिया था?
भूटान तक। जरा भेज दियो दो चार बच्चों। कर ही लिया होगा भाई। यस भूटान तक हुआ था ना, भूटान तक, ठीक, आ जाइए। आगे बढ़ते हैं। सरस्वती माता का नंदन करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बहुत खुश रहिए। तो भेज दे। बहुत खुश रहिए, बहुत आनंद में रहिए, सरस्वती माता की कृपा आप पे बनी रहे। और आज की क्लास में आपके लिए चालू करता हूँ सरस्वती का माता का नाम लेकर एक ऐसे टॉपिक से जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भारत बांग्लादेश। भारत बांग्लादेश, बांग्लादेश कैसा पड़ोसी है हमारा, कैसे इसके साथ रिश्ते हैं, क्या हमें आपको मिल रहा है, क्या मिल रहा है, क्या नहीं मिल रहा है, <clears throat> ये हम देखने का प्रयास करेंगे। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, सभी का अभिनंदन, सभी का वंदन, सभी बहुत खुश रहिए। आइए चालू करते हैं। <clears throat> India Bangladesh, तो भाई मेंस में क्या सवाल पूछा जाएगा? सबसे पहली बात है कि इससे सवाल क्या बनेगा मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, what will be the question ask from this section. ये जो बांग्लादेश का मुद्दा है, इससे क्या सवाल बनेगा? सवाल लिख देता हूं क्योंकि सवाल लिखने से क्लियरिटी बहुत बढ़ जाती है जीवन में। तो पहले सवाल देखते हैं, क्या सवाल है, क्या सवाल है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, उसको देखते हैं। मेरी आवाज एकदम साफ, एकदम तेज होनी चाहिए, आपके कानों में पता लगना चाहिए। क्या मेरी आवाज एकदम तेज है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? एक बार जरा सरस्वती माता का नाम लेके बता दो, क्या मेरी आवाज एकदम क्लियर है? Is my voice is very very clear to you? Yes और नो? क्या मेरी आवाज एकदम क्लियर है? <clears throat> Question, question देखो, क्वेश्चन देखो, जहां से क्वेश्चन आएगा। भारत बांग्लादेश के आपस में बड़े घनिष्ठ संबंध रहे, परंतु हाल के दिनों में, हाल के दिनों में, हाल के दिनों में इसमें कुछ चुनौतियाँ भी उत्पन्न हुई हैं, कुछ चुनौतियाँ भी उत्पन्न हुई हैं। उन चुनौतियों का वर्णन करते हुए, उन चुनौतियों का वर्णन करते हुए समाधान प्रस्तुत कीजिए। अब इस सवाल को कैसे लिखेंगे आप? How will you write this question? Bharat Bangladesh पे how will you write this question कि in India Bangladesh we have very strong, very strong bondage, strong bond लिख लो या रिलेशनशिप लिख लो, but there are some challenges in the recent past are also there. Some challenges are also there in the recent past. Highlight, them and provide solution. इस क्वेश्चन का आंसर आप कैसे लिखोगे? How will you write this question मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? इस क्वेश्चन का आंसर आप कैसे देंगे कि भारत और बांग्लादेश के घनिष्ठ संबंध रहे, परंतु हाल के दिनों में इनमें कुछ चुनौतियाँ भी उत्पन्न हुई है। उन चुनौतियों का वर्णन करते हुए, उन चुनौतियों का वर्णन करते हुए क्या बताइए, समाधान प्रस्तुत कीजिए। How will you write this question? आइए, इन दी एंड आपको कथा कहानी नहीं, इन दी एंड आपको कोई भी कथा कहानी नहीं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आंसर लिखना आना चाहिए। If you know the answer, अगर आपको आंसर लिखना आता है तो सब कुछ बातें ठीक चलेंगी, और अगर आपको आंसर लिखना नहीं आता तो चीजें ठीक नहीं चलेंगी। इसीलिए बड़ी-बड़ी बातों को छोड़कर आंसर्स पर ध्यान देना है, बड़ी-बड़ी बातों को छोड़कर आंसर्स पर ध्यान देना है। आइए आंसर की तरफ ध्यान देते हुए आगे बढ़ते हैं। बांग्लादेश कैसा पड़ोसी, हिस्टोरिकल लिंकेजेस में लेके चलता हूं आपको। बांग्लादेश एक ऐसा पड़ोसी जो पहले भारत ही रहा है। क्या बात है, कभी ये भारत का ही हिस्सा था, भारत ही था। It was India, it was India my friends. लेकिन आपको 1909 के मार्ले मिंटो रिफॉर्म याद कीजिए। 1909 के मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मार्ले मिंटो रिफॉर्म याद कीजिए, जिसके अंतर्गत बांग्लादेश की नींव रखी गई, जहाँ पर मुस्लिम लीग का उदय हुआ, यहाँ पर सेपरेट ढाका को राजधानी बनाने की बात की, कलकत्ता विभाजन, you must be aware of Calcutta partition in hundred and nineteen nine, उन्नीस सौ पांच में इसकी नींव रखी गई, यानी कलकत्ता विभाजन पर ही इसकी नींव रख दी गई थी। क्या मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कलकत्ता विभाजन के टाइम पर ही इसकी पूरी नींव रख दी गई थी? The answer is yes. The entire नींव ऑफ बांग्लादेश वाज, और पाकिस्तान you can say, यहाँ पर ही हिंदू मुसलमानों को, मेरे प्यारे प्यारे भाइयों को, हिंदुओं को, मुसलमानों को Hindu and Muslims were divided for the first time and then it proceed. और फिर पहले पाकिस्तान और ये इलाका कहलाया पूर्वी पाकिस्तान, द ईस्टर्न पाकिस्तान। लेकिन ईस्टर्न पाकिस्तान मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, पहले ये इलाका 1947 में जब ये धर्म के नाम पर अलग हुआ, इनके क्षेत्रों ने, पाकिस्तान ने इस इलाके को अलग किया तो ये इलाका पूर्वी पाकिस्तान कहलाया। लेकिन इनके कल्चर में तो जमीन आसमान का फर्क था मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। क्या फर्क था, क्या फर्क था उसको देखते हैं, क्या फर्क था उसको देखते हैं। क्यों ये अलग हुआ? भारत का ही अंग था, भारत से क्यों अलग हुआ तो जरा देखते हैं। इंडिया का मैप निकाल के आपको एक एक चीज को बारीकी से समझाने का प्रयास करता हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा, समझने का प्रयास कीजिएगा और रैंक भी निकालने का प्रयास कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। ये इलाका धर्म के नाम पर 1947 में क्या कहलाया? 1947 में मेरे प्यारे प्यारे बच्चों ये इलाका कहलाया पूर्वी पाकिस्तान। ईस्टर्न पाकिस्तान और वेस्टर्न पाकिस्तान ये दो इलाके बने, लेकिन ये इलाका बाद में अलग हो गया 1971 में। क्यों? और इसने अपने आप की आजादी मांगी। इसने बांग्लादेश ने अपनी आजादी घोषित कर दी। क्यों? Why it has opted for, why it is opted for its freedom from Western Pakistan? क्यों इसने आजादी मांगी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? क्यों इसने आजादी मांगी? इसने मेरे प्यारे प्यारे बच्चों आजादी इसलिए मांगी कि प्रॉब्लम थी। क्या थी? प्रॉब्लम थी। ये धर्म के नाम पर बट तो गए, धर्म के नाम पर बांग्लादेश और पाकिस्तान बन तो गए थे। The Pakistan was having two parts, this was called western part, पश्चिमी पाकिस्तान, पश्चिमी Pakistan, western Pakistan, and this area was called eastern Pakistan.
पूर्वी पाकिस्तान। लेकिन क्या धर्म ही एक केवल इकाई है जो लोगों को जोड़ती है? The answer is no. फिर ये अलग क्यों हुए? इनको अलग होने की वजह 1947 से ही यहाँ पर संघर्ष चलता रहा और 1971 में फाइनली ये इलाका बांग्लादेश के रूप में निकल कर आया। कैसे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे? बड़ी सिंपल सी बात थी कि भाई इनकी संस्कृति एक नहीं थी, भाषा बोली एक नहीं थी, और ये जो वेस्टर्न पाकिस्तान है मेरे प्यारे प्यारे लालो जिगर के टुकड़ों, ये तानाशाही चलाता था, पावर शेयरिंग नहीं थी। ये जो इलाका है पूर्वी पाकिस्तान, यहाँ पर सत्ता का बंटवारा, यही इस दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट है। जरा ध्यान से सुनना मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, सत्ता का बंटवारा, the concept of power sharing. Nepal में भी हमने ये देखा था कि अगर सत्ता का बंटवारा मधेशी में नहीं करोगे, थारू में नहीं करोगे, if you are not, if you are not properly dividing the power, then there will be a problem for sure. वहाँ पर समस्याएँ होना बहुत जरूरी है। तो डिवीजन ऑफ पावर, लोगों के बीच में, सारे धर्म जाति समुदाय के बीच में अगर आप सत्ता का बंटवारा नहीं करोगे, there will not be any power of sharing, then there will be a issue for sure. वहाँ पर इशू होने तय हैं, there will be issue for sure. तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, सत्ता का बंटवारा क्यों नहीं हुआ, कैसे नहीं हुआ? ये जो वेस्टर्न पाकिस्तान है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, वेस्टर्न पाकिस्तान है, ये क्या करता था? वेस्टर्न पाकिस्तान इन पर तानाशाही करता था। आजादी के बाद ही इन पर तानाशाही करता था। वेस्टर्न पाकिस्तान में कैसे लोग थे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? वेस्टर्न पाकिस्तान में थे, वेस्टर्न पाकिस्तान में थे पंजाबी लोग। उनका कल्चर हमारे पंजाब के कल्चर से, हमारे राजस्थान के कल्चर से, हमारे गुजरात के कल्चर से रहना, र-, पहनावा, रहना, सहना, शादी करना, भाषा बोली, the entire language script, language scripts, culture, इसका पार्ट था। हमारे इंडिया के बड़ा क्लोज था पंजाब के, राजस्थान के, लेकिन यहाँ का, क्या यहाँ का भी वही कल्चर है बांग्लादेश का? क्या वहाँ भी ऐसे ही कपड़े पहने जाते हैं? क्या वैसे ही शादी की जाती है पूर्वी पाकिस्तान में? नहीं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, नो नो। बांग्लादेश का जो कल्चर है, जो उस समय का पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था, the eastern Pakistan, their culture is very very similar to West Bengal. मच्छी खाते हैं, बंगाली बोलते हैं, साड़ी पहनते हैं, मतलब दो अलग-अलग कल्चर, पहनावे, संस्कृति, धर्म के नाम पर एक साथ जुड़ गए थे। आंसर is yes. और तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जो ये वेस्टर्न पाकिस्तान है, <clears throat> इस वेस्टर्न पाकिस्तान, इसने अपनी मोनोपोली बनाए रखी। It have created a monopoly over these areas. और मोनोपोली कितने दिन चलेगी, तानाशाही कितने दिन चलेगी? सारी ताकत यहाँ के नेता, यहाँ की सेना लिए रखती थी और इनको दबाया जाता था। पावर शेयरिंग नहीं थी, दबाया जाता था। They were feeling subjugated, they were feeling subjugated. और जब कोई कम्युनिटी सब्जुगेट फील करने लगे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तो फिर क्या होगा? When some community is feeling cheated, subjugated, तब वो क्या कहेंगे, हमें नहीं रहना। कैटलोनिया में क्या हो रहा है, <clears throat> लंदन में क्या हो रहा है, रोहिंग्या मुसलमान क्यों परेशान हैं? अगर किसी देश के अंदर आप पावर शेयरिंग ठीक से नहीं करोगे, if you are not through constitution are not giving powers to the people, then there will be a problem for sure. वहाँ पर समस्याएँ होना बड़ा लाजमी है, वहाँ पर समस्याएँ होंगी ही होंगी और उस समस्याओं को दूर नहीं किया जा सकता। और इसी को लेकर दो कंट्रियों का जन्म हुआ। The two countries were formed, were made. इतनी बात आपको समझ में आ गई हो। अब आइए, अगर इतनी बात समझ में आ गई और भारत ही वो देश था <clears throat> जिसने इसको आजाद भी करवाया। India was that country who liberated Bangladesh. They fulfil their aspirations.
their need, और आज तक हम उनकी मदद करते आ रहे। इकहत्तर में हमने वॉर लड़ी, हम उनकी मदद करते आ रहे। We are help them, we are helping them, even today we are helping them. हम आज तक उनकी मदद करते आ रहे हैं। यस, आज तक हम उनकी मदद करते आ रहे हैं। आओ, तो कहानी ज्यादा नहीं करनी है, क्वेश्चन का आंसर आना चाहिए, क्वेश्चन के आंसर की तरफ बढ़ो। इस क्वेश्चन का आंसर अगर आपको आता है तो आपको सब कुछ आता है, और इसके का आंसर लिखना नहीं आता तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कोई फायदा नहीं है। याद रखना इस बात को कि स्टोरियां सबको आती हैं, लेकिन आंसर टॉपर को आता है। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, स्टोरियां सबको आती हैं। एनडीटीवी पर, एनडीटीवी पर टीचरों द्वारा खूब स्टोरियां बताई जाती हैं, लेकिन क्या ये आंसर भी आता है? क्या ये आंसर भी आता है भारत बांग्लादेश का? ये मैटर करता है अगर आपको सिलेक्शन लेना है, ये मैटर करता है कि आपको इसका आंसर आता हो, और अगर इसका आंसर आपको नहीं आता तो सब कुछ बेकार है। Everything is false if you are not able to write a awesome answer. तो आइए आंसर कैसे लिखेंगे इसको देखते हैं, फटाफट देखते हैं, क्योंकि आज ही हमको मालदीव भी करना है, पाकिस्तान में भी घुसना है। क्या बात कर रहे हो, पाकिस्तान में घुसना है? यस, पाकिस्तान में घुसना है, उसके साथ प्यार मोहब्बत टकरार करनी है। तो आइए खटाखट चालू करते हैं एकदम बढ़िया तरीके से। बांग्लादेश के उद्भव की कहानी, the origin of Bangladesh. जो अब बांग्लादेश कहलाता है, कभी यह पूर्वी बंगाल कहता था। The region which is called Bangladesh now was the part of Bengal many many year ago, many many year ago. पहले इस पूरे लैंड पर मुगलों का ही शासन रहा, इंडिया पर भी, बांग्लादेश पर भी, लाहौर पर भी, ढाका पर भी। आपने सुना होगा या कि मुगलों ने अपने लोग छोड़ रखे थे, शुजाउद्दौला, अली खुर्दी खान, अलीवर्दी खान, अलीवर्दी अलीवर्दी, बक्सर की लड़ाई यहीं हुई थी, यस। और जब अंग्रेज आए तो उन्होंने मुगलों को हराकर इस लैंड को भी अपने साथ कर लिया। The when the Britisher came to India and establish their sovereignty, the Bangla was included as a part of British. अब 1947 में भारत और पाकिस्तान की आजादी जब प्राप्त कर ली, when India and Pakistan gain independence in the year 1947, the Muslim dominated Pakistan का हिस्सा बन गया, जिसको पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था। The Muslim dominated area of Bengal become the part of Pakistan and came to know as a Eastern Pakistan. इसको ईस्टर्न पाकिस्तान के रूप में मेरे प्यारे प्यारे बच्चों जाना जाने लगा। कौन से एरिया के बारे में के रूप में जाने लगा? कौन से एरिया के रूप में इसको जाने जाने लगा? इसको ईस्टर्न पाकिस्तान के रूप में जाने जाने लगा। आइए, लेकिन आजाद होते ही यहां पर संघर्ष चालू हो गए थे। क्यों संघर्ष चालू हुए मैंने आपको बताया था। पूर्वी पाकिस्तान, ये जो बांग्लादेश है, ईस्टर्न पाकिस्तान, यहाँ की जाति अलग थी, यहाँ की भाषा अलग थी। It was not only geographically different, यह केवल ना केवल भौगोलिक रूप से अलग था मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, परंतु यह इससे अलग था, यह भाषा और जाति के आधार पर भी था, एथनिसिटी और लैंग्वेज के आधार पर भी अलग, और जल्दी इस ये संघर्ष का कारण बन गया। क्या यहां मार्शल लॉ लगाए गए? हाँ, वेस्टर्न पाकिस्तान ने 4 साल के लिए बिटवीन 1952 टू 1962 यहां पर क्या लगा दिया मेरे प्यारे प्यारे लालों? Martial law. यहां पर सेना भेज देते थे, सेना भेज देते थे और मार्शल लॉ लगा दिया करते थे। They were sending troop from western Pakistan, उन्हीं का डोमिनेशन था और उसी डोमिनेशन के द्वारा किया जाता। फिर 1969 के बाद के ड्यूरेशन में भी यहां पर मार्शल लॉ लगा, दो बार यहां मार्शल लॉ लगा। अब क्या हुआ, 1971 में एक आदमी आया और उसने एक पार्टी बनाई, शेख मुजीबुर रहमान।
कौन मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? शेख मुजीबुर रहमान, आवामी लीग। कौन सी पार्टी? अवामी लीग। उसने इस इलेक्शन में सब कुछ जीत लिया। They won everything in this election. वहां की जो पार्टी थी उसने सब कुछ जीत लिया। कौन थे? शेख हसीना के पापा, पिताजी शेख मुजीबुर रहमान 1971 में जीत गए। इनकी पार्टी का नाम था अवामी लीग, जो कि वेस्टर्न पाकिस्तान को ना गुजार बना। They were not in the interest of Western Pakistan and there was struggle. यहां पर फिर सेना भेजी गई, उनको रद्द कर दिया गया और इन पर जातियां ढाई गई। तो शेख मुजीबुर रहमान कौन है? जो आज की प्रधानमंत्री है शेख हसीना, इनके पिताजी ही थे। इनके पिताजी ही थे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों शेख मुजीबुर रहमान। तो शेख मुजीबुर रहमान ने जब वहां 1971 का इलेक्शन जीत लिया था, तब भी वेस्टर्न पाकिस्तान नहीं माना। जब वेस्टर्न पाकिस्तान नहीं माना तो गृह युद्ध की स्थिति आ गई और 27 मार्च 1971 में वेस्टर्न पाकिस्तान से शेख मुजीबुर रहमान ने अपना डिक्लेरेशन बता दिया और बंगालियों के लिए बांग्लादेश बनाया। तो बंगाली मुसल बंगाली मुसलमान नहीं कह सकते आप, वहां हिंदू भी थे। तो जो भी लोग उस एरिया में थे उनके लिए एक और उसका कंट्री का जन्म हुआ। और ये क्या वेस्टर्न पाकिस्तान को, जो आज का पाकिस्तान है उसको ये वो इसको मानते नहीं, उन्होंने सेना अटका दी और वहां से बांग्लादेशी भाग भाग के भाग भाग के हमारी सीमा में घुसने लगे। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, हमारी सीमा में आने लगे। जब वहां गृह युद्ध की स्थिति बन गई, लाखों लाखों की संख्या में इस बांग्लादेश से निकलकर जब वहां खूनी संघर्ष चल रहा था तो लोग भागकर इंडिया में आए, हमारे नॉर्थ ईस्ट में घुस गए, रह गए। आसाम के अंदर, मिजोरम के अंदर शरणार्थियों की संख्या लाखों लाखों हो गई। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, लाखों लाखों की संख्या में शरणार्थी घुसने लगे। भारत उनको खाना खिलाता था, टेंटों में रखता था। और आज जो आप एनआरसी की समस्या देख रहे हैं, बिल देख रहे हैं, ये सब उसी का ऑफशूट है, उसी टाइम की ये सब समस्याएं हैं।
These are the problem which had the seat at that particular time. उसी दौरान की ये सारी की सारी घटनाएँ हैं। उसी दौरान की मेरे प्यारे प्यारे बच्चों ये सारी की सारी घटनाएँ हैं। तो जब भारत को ये समस्या आने लगी तो भारत ने शेख मुजीबुर रहमान ने हमसे मदद मांगी कि हम पर अत्याचार हो रहा है, आप मदद करवाइए। तो इंडिया ही वो कंट्री थी जिन्होंने बांग्लादेशियों की सेना बनाई, उनको ट्रेनिंग दी और जब जरूरत पड़ी तो क्या किया, मदद भी। इंदिरा गांधी वो सुप्रीम लीडर थी जिन्होंने, जिनको आयरन लेडी अटल जी ने कहा। क्या कहा मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? जिनको आयरन लेडी अटल जी ने कहा, जिनको आयरन लेडी अटल जी ने कहा और कहा यही है आयरन की औरत। डेली नौ बजे क्लासेस होती हैं, my time is fixed, nine A M in the morning I will meet you every day for I R. Time is fixed. लोग जानते हैं कि नौ बजे का टाइम एकदम छह दिन क्लास होती है, मंडे से लेकर सैटरडे नाइन पी एम। अगर आपको टाइम नहीं पता है तो टाइम नोट कर लीजिए मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। तो ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को हमने मदद की और उनको क्या किया, उनको सपोर्ट किया और लिबरेट कराया। और तभी से पाकिस्तान हमसे चिढ़ा बैठा हुआ है। क्या ये बांग्लादेश को भी इन्होंने आजाद करा दिया हमसे? आंसर is yes. Bangladesh ने भी, बांग्लादेश को भी आजाद करा दिया। तभी से चिढ़ा हुआ रहता है। The answer is yes. India एक ऐसी कंट्री है जो अमेरिका मना कर रहा था कि भाई वो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा था। It was supporting Pakistan, it was supporting Pakistan कि बांग्लादेश के खिलाफ नहीं आपको कोई एक्शन लेना चाहिए। फिर भी इंदिरा गांधी जी ने मदद की और लिबरेट कराया। इसमें रशिया और Israel, two countries play a very very crucial role. Israel and Russia supported us, but Pakistan and America was at one side. खैर, बाद में शेख मुजीबुर रहमान की हत्या कर दी गई, हत्या कर दी गई।
और उनके सारे परिवार को मार दिया गया। और ये छोटी सी लड़की शेख हसीना ने इंडिया में शरण ली। Sheikh Hasina has to take asylum in India. क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, she has to take asylum in India, she has to take asylum in India. इसको इंडिया में असाइलम से ना, क्या ये इंडिया में ही पड़ी है शेख हसीना? अवामी लीग की, जो आज प्रधानमंत्री बनी बैठी हैं बांग्लादेश की और बढ़िया से चला रही हैं। तो Sheikh Hasina has seek asylum, she studied in India and now after so much turmoil she is the prime minister of Bangladesh. वहां पाकिस्तान को सपोर्ट करने वाली भी क्यों कोई पार्टी बनी थी क्या उनकी आजादी के बाद? The answer is yes. उसको भी सपोर्ट करने वाली पार्टी बनी थी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इसका नाम था बीबीएन, तो आज भी सपोर्ट कर रही है। उसकी कौन है? दो लेडी की वहां पर सरकार चलती है, खालिदा जिया। आजकल ये और इनका परिवार जेल में है, ये और इनका परिवार जेल में है। तो खैर, जब आजाद तो करा दिया, पर शेख हसीना, शेख मुजीबुर रहमान को मेरे प्यारे प्यारे बच्चों मार दिया गया। शेख मुजीबुर रहमान को मार दिया गया मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, और वहां खूनी सिविल वॉर चलती रही। लेकिन कुल मिलाकर अब वहां डेमोक्रेसी मैच्योर हो रही है और इंडिया कंसिस्टेंटली मदद करते आ रहा है, मदद करते आ रहा है, मदद करते आ रहा है। अब, अब यहां से मेंस का सवाल चालू होता है। The mains question is very very important. Mains का सवाल आप, आप देख लिए कि बांग्लादेश भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, why Bangladesh is important for India. अगर इसकी बात करें तो आपका क्या जवाब आएगा? Why Bangladesh is important for India, Bharat को क्या मिलेगा बांग्लादेश के उसके साथ रहने पर? इसके मुद्दे पर आप चर्चा कर सकते हैं। मुद्दे पर मैं आपकी चर्चा कराता हूं, डिबेट कराता हूं और आपको हर एक चीज बताता हूं कि बांग्लादेश हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों है, आज का बांग्लादेश हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों है। सुनना मेरी बात, समझना दो मिनट में। Remember everything in two minutes कि why this country is important for us. ये मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कंट्री इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमको अपना नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है। किसका विकास करना है? नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है। अगर मेरे प्यारे प्यारे बच्चों हमें अपने नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है तो क्या सड़कें चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, कनेक्टिविटी चाहिए? Connectivity, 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 connectivity and connectivity is the name of the game. Connectivity ही सब कुछ है। तो भाई जाओगे कैसे, ये तो चिकन नेक बना हुआ है। तो अगर हम आसाम का विकास चाहते हैं, बांग्लादेश का, मिजोरम का, त्रिपुरा का, तो ये रास्ता अल्टरनेटिव रूट बांग्लादेश के जरिए जो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले था उसको दोबारा रिवाइव करने की कोशिश है। उसको we want to have a revival, we want to revive the infrastructure, train and link इस एरिया। फिर क्या यहाँ के रेडिकलाइजेशन जो यहाँ पर है आसाम के अंदर, नागालैंड के अंदर सेपरेटिस्ट टेंडेंसी है, क्या ये लोग आतंकवादी म्यांमार और बांग्लादेश दोनों जगह शरण लेते हैं? The answer is yes. तो हमारे जो ये सेपरेटिस्ट टेंडेंसी चल रही है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, ये सेपरेट टेंडेंसी ना चले, यहाँ के आतंकवादी भगोड़े, देश को तोड़ने वाले लोग वहां पर शरण ना लें, वहां पर शरण ना लें, वहां पर शरण ना लें। क्या इसके लिए हमें म्यांमार से भी प्यारे संबंध और बांग्लादेश से भी प्यारे संबंध बनाने पड़ेंगे? Do we need to make strong tie ups with Bangladesh and Myanmar? The answer is yes मेरे बच्चों। अगर भारत को अपने नॉर्थ ईस्ट का है करना विकास, उत्तर पूर्व सेवन सिस्टर्स का विकास करना है, तो we need to have a strong and stable tie with Bangladesh. ठीक है। तीसरा, यहां पर इस्लामिक लोग रहते हैं बांग्लादेश में, इस्लाम को मानने वाले। क्या हमारे यहां भी इस्लामिक को मानने वाले लोग रहते हैं? The answer is yes. तो इस्लामिक रेडिकलाइजेशन ना बढ़ जाए, इस्लामिक रेडिकलाइजेशन ना बढ़ जाए, इस्लाम का चरमपंथ ना बढ़ जाए, बांग्लादेश की धरती का प्रयोग हमारे यहाँ एक्सट्रीमिज्म को बढ़ाने में ना किया जाए, इसके लिए भी, चरमपंथ के लिए भी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इसकी बहुत जरूरत है कि हम इस एरिए को सपोर्ट करें। और अगर हम चाहते हैं चाइना, मैंने आपको बताया था dragon, the active dragon of China, क्या बताया था मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? The active dragon of China, the active dragon of China क्या कर रहा है? The active dragon of China, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Myanmar, Sri Lanka, Maldives, Pakistan, Iran, यहां मोतियों की माला से हमको घेरने की कोशिश कर रहा है। और क्या वो उसके जहाज यहां तक बांग्लादेश में भी आ रहे हैं? The answer is yes. Myanmar में भी आ रहे हैं? यस। तो चीन का जो खतरा है, the China domination, उसको काउंटर करने के लिए हमें नेबरहुड पॉलिसी के तहत, एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत, गुजराल डॉक्ट्रिन के तहत, through the Gujral doctrine, neighbourhood policies, we need to make sure that Bangladesh keep align with India. We have a strong ties, but we want to make sure, sure that these ties become more stronger and deep rooted. हम लोग ये चाहते हैं कि बांग्लादेश हमारा 1971 से पार्टनर रहा है, ये हमने सब कुछ किया है उसका, लेकिन वो आगे भी हमारे साथ खड़ा रहे। पाकिस्तान भी आजकल बांग्लादेश पर डोरे डाल रहा है, उससे प्यार मोहब्बत संबंध आदि की बात कर रहा है। ये हमारे लिए सब खतरे की घंटी है। These are the challenges. हमको चाइना से बचना है, पाकिस्तान से बचना है, एक्सट्रीमिज्म से बनना है, उत्तर पूर्व का डेवलपमेंट चाहिए, वहां के आतंकवादी सेपरेट लोग यहाँ की टेंडेंसी ना लें, चाइना को काउंटर करना है। That is why Bangladesh is very very important for us. हमारे लिए ये बांग्लादेश अति महत्वपूर्ण। क्या ये बात समझ में आ रहा है?
क्या ये बात समझ में आ रही है कि why Bangladesh is important for us, why we need to have a strong tie up with Bangladesh? हमको बांग्लादेश की जरूरत क्यों है और बांग्लादेश के साथ मधुर संबंध होना, बांग्लादेश के साथ मधुर संबंध होना भारत के हितों की पूर्ति कैसे करता है? Why it is in the interest of India? Good. अब अदर सेक्शन को देखो, अदर सेक्शन को देखो, इसको भी नोट्स चाहिए, आंसर राइटिंग का कोर्स करना है, पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल का कोर्स करना है, पीटी की टेस्ट सीरीज करनी है, मेंस की टेस्ट सीरीज करनी है। This is the number. IAS में टॉप 50 में रैंक लगाना है, this is the number seven four two eight five zero two one double eight. Send me a message. कोई नोट्स चाहिए, गाइडेंस चाहिए, you will get that. Message कर देना, आपको मिल जाएगा। बहुत सारे प्रोग्राम हमारे चलते रहते हैं, उसमें आप ले सकते हैं। आइए मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इसकी प्लेलिस्ट भी पूरी बन चुकी है, उसमें भी आप देख सकते हैं। अब आओ चुनौतियों को देखो, इसको देखो। You need to see some challenges. क्या करें, हमको चुनौतियों को देखने की आवश्यकता है। We need to see the challenges in the ties. क्या देखने की जरूरत है मेरे प्यारे प्यारे लालों, जिगर के टुकड़ों? What are the various challenges in India Bangladesh relation? What are the various challenges? क्योंकि आप चैलेंज नहीं जानेंगे तो समस्याएँ आएँगी। चैलेंज जानने की कोशिश करते हैं, चैलेंज जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आपको आंसर लिखना आना चाहिए। You should be aware of the answers. अगर आपको आंसर लिखने आते हैं तभी कोई फायदा, वरना कोई फायदा नहीं। What are the issues? Issues बता दूँ एक ही दम में। आओ, दोनों देशों के बीच में इशू क्या-क्या है, फिर पढ़ के भी बता दूँगा, पहले ऐसे ही बता देता हूँ। What are the various issues in the relation of these two countries? पहला इशू नदी का।
पहला इशू नदी का। भारत ऊपर वाला देश है, India is a upper riparian देश, तो भारत से होकर ही नदियाँ बांग्लादेश में आती हैं, चाहे वो ब्रह्मपुत्रा हो, गंगा हो या और छोटी मोटी नदियाँ। All the rivers, India beings are upper riparian state, all the rivers are coming from upper riparian state to lower riparian state. तो क्या इसमें चैलेंजेस हैं? हाँ, भारत पर आरोप लगाता है बांग्लादेश कि आप पानी रोकते हो, फरक्का बराज आपने लगा दिया। तो सबसे पहला हम दोनों के जो टाई अप में आज की डेट में चुनौती है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, वो है पानी का बंटवारा। कमेंट मत करो आपस में, कोई फायदा नहीं है, do not do any comment. ये प्यार मोहब्बत क्लास के बाद कर लेना, एक दूसरे का नंबर लिख लो सारे, और क्लास के बाद आपको साढ़े बाईस घंटे मिलेंगे, सारी बातें कर लेना। यहाँ पढ़ाई पर ध्यान दो, किसी को भी कोई डिटेल चाहिए तो मैसेज करो। पढ़ाई, एकदम पढ़ाई मेरे प्यारे बच्चों, रैंक निकालना है आपको, रैंक निकालना है, माँ बाप का नाम रोशन करना है, उसके लिए पढ़ो, ऐसे पढ़ो जैसे पूजा की जाती है। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, ऐसे पढ़ो जैसे वंदना की जाती है। Read like you are praying, do not disturb and do not get disturbed. कि ना तो खुद डिस्टर्ब हो ना किसी को डिस्टर्ब करो। जैसे ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे, जब प्रार्थना करते हो तो क्या किसी की आवाज सुनना चाहते हो? The answer is no. इसी तरह पढ़ाई भी करो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तभी आपका टॉप 50 में रैंक लगेगा।
You will get surely a get rank in top 50 if you are serious. आओ, वेरी वेरी सीरियस स्टूडेंट, बहुत सीरियस बच्चे हो, अच्छे तरीके से पढ़ो। नदी के पावन का बंटवारा, रिवर वाटर डिस्ट्रीब्यूशन। भारत और बांग्लादेश के बीच मेरे प्यारे प्यारे बच्चों चौवन नदियाँ बहती हैं। हमने कमीशन भी बना रखा है। तो India and Bangladesh share 54 rivers. हमने in we have there are bilateral joint commissions जो हमने बना रखे हैं। 1972 से ही काम कर रहे हैं कि भाई कैसे कैसे पानी बटेगा, भारत सारा रोक ही तो नहीं लेगा, लेकिन आज भी इन पर इशू है। हमने फरक्का बैराज बना दी है, फरक्का बैराज बना दी है, गंगा पर बाँध बना दिए हैं। तो ये सोचता है कि हमारे सारे पानी को, वहाँ पर भी गेहूँ की खेती होती है, ना ही वहाँ पर क्या होता है, ना ही वहाँ पर इन नदियों को लेकर विवाद है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इन नदियों को लेकर विवाद है, इन नदियों को लेकर विवाद है। ब्रह्मपुत्रा पर भी विवाद है, ब्रह्मपुत्रा पर भी विवाद है, गंगा पर भी विवाद है, फरक्का बवाज पर भी विवाद है। और एक बहुत बड़ी नदी है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तीस्ता। तीस्ता नदी पर भी विवाद है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कि तीस्ता का पानी बंगाल से होकर गुजरता है, तीस्ता का पानी बंगाल से होकर गुजरता है और बंगाल में ममता बनर्जी कहती है हम पानी नहीं देंगे। इंडिया चाहता है कि पानी दिया जाए बांग्लादेश को, पानी दिया जाए।
जिनको भी डाउट क्लियरिंग होता है ज्योति, जिन भी बच्चों को डाउट होता है, वो मैं फ्राइडे को क्लास लेता हूँ। अब फ्राइडे कब है? क्या आज फ्राइडे है? फ्राइडे को साढ़े दस बजे आप आना। फ्राइडे को साढ़े दस बजे, फ्राइडे को साढ़े दस बजे, फ्राइडे को साढ़े दस बजे आपके सब बच्चों के लिए ओपन रहेगा। हर ट्यूसडे और फ्राइडे को साढ़े दस बजे सुबह में डाउट क्लियरिंग क्लास होती है। कहाँ? जूम पर। लेकिन उसका लिंक कैसे मिलेगा? उसका लिंक कैसे मिलेगा सर? क्या यूट्यूब पर क्लास होगी? नहीं। उसके लिए आपको अपना नाम, आपको अपना नाम और आप डाउट क्लियरिंग सेशन करना चाहती हैं, उसका एक रिक्वेस्ट भेजना पड़ेगा। तब हम आपका नाम उसमें नोट कर लेंगे कि आपको भी वो लिंक भेजना है। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ। तो जिन भी बच्चों को डाउट है, अपना कोई भी डाउट है, कल क्लास होगी साढ़े दस बजे। आप अपना नाम हमारे यहाँ रजिस्टर करा दीजिए। आपको हमेशा हर ट्यूसडे को और हर फ्राइडे को मैसेज आ जाएगा। क्या ये बात क्लियर हो गई? जिसको भी डाउट होता है उसको जूम का लिंक आ जाएगा। Is this thing clear to all of you? ठीक है, एक बार अपना नाम करके व्हाट्सअप कर दो। हमारे यहाँ हजारों बच्चे मैसेज करते हैं। एक बार दोबारा से डाउट क्लियरिंग कर कर मैसेज कर देना, आपको सबको आ जाएगा जो भी कर कर भेजे। ठीक है, आओ। और ज़्यादा दिक्कत आती है फोन करो, फोन नंबर है, फोन नंबर है तो जीवन में दिक्कत आती है मुझसे बात करना है, इस नंबर पर संपर्क करो।
Thank you. इस नंबर पर संपर्क करो। अब पढ़ो, दोबारा से पढ़ो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। यहाँ कोई मच्छी बाजार नहीं है कि आप कुछ भी लिखो कुछ भी करो। औरों की क्लास में ये सब होता है, मैं इसको पसंद नहीं करता। इसीलिए डाउट क्लियरिंग में आना, सारे बच्चे डाउट क्लियर में आना, सबका स्वागत है। जिसको भी किसी भी चीज़ का डाउट है मैसेज कर दो, एक बार हमारे पास आपकी डिटेल आ जाएगी तो हम दे देंगे। क्या हमको डाउट क्लियरिंग का लिंक उन बच्चों को भी भेजना चाहिए जो आईआर की क्लास लेते ही नहीं है? क्या उनको भी हमको डाउट क्लियरिंग का लिंक भेजना चाहिए तो आईआर की क्लास लेते ही नहीं है? सबको भेज दें, ग्रुप में भेज दें डाउट क्लियरिंग का लिंक, बताओ। आंसर is no. तो क्लास नहीं लेता उसको लिंक देके क्या करेंगे? जितने बच्चे क्लास लेते हैं उन्हीं को लिंक भेज देंगे कल, उसके लिए आप अपना नाम भेज दो। ठीक है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आओ आओ अब आगे बढ़ो। तो सबसे पहला लिंक मेरे प्यारे प्यारे बच्चों ये देखा कि तीस्ता नदी पर जो बंगला बंगाल में बंगाल में बहती भी नहीं, बंगाल में बहती भी नहीं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बंगाल में बहती भी नहीं, बंगला बंगाल से होकर बांग्लादेश जाती है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बांग्लादेश जाती है, बांग्लादेश जाती है। मना कर रहा है, मना कर रहा है कि हम एक जगह भी पानी नहीं देंगे। तो तीस्ता नदी का एक विवाद है जो बहुत टाइम से अटका हुआ है दोनों की रिलेशनशिप में। पानी को लेकर, नदियों को लेकर विवाद बना रहता है। There are growing ties with इसमें तीस्ता का जो एग्रीमेंट है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तीस्ता नदी पर जो संघर्ष चल रहा है 2011 से जो संघर्ष चल रहा है, केंद्र और पश्चिम बंगाल की सरकारों के बीच में जो तनाव चल रहा है, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ये चाहती है कि ये मुद्दा सुलझ जाए। ऐसे ही फरक्का बराज का मुद्दा है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तो एक नदी का मुद्दा है, ये आप याद रखेंगे। ठीक है, दूसरा और क्या मुद्दा है? दूसरा मुद्दा है एनआरसी और रोहिंग्या मुसलमान।
कौन सा? एनआरसी और रोहिंग्या मुसलमान। ये क्या मुद्दा है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? अब आपको पता है क्या कि जब यहाँ पर सिविल वॉर चल रहा था मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जब आज़ादी के लिए संघर्ष चल रहा था तो बांग्लादेश से बहुत सारे लोग भागकर इंडिया में शरण ली और आज भी वो इंडिया में ही रह रहे हैं, वापस नहीं गए आज़ाद होने के बाद भी। और अब उनकी संख्या इतनी ज़्यादा हो गई है कि वो असम की पॉलिटिक्स को क्या कर रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? असम की पॉलिटिक्स को इंटरफेयर कर रहे हैं, असम की पॉलिटिक्स को दबा रहे हैं। जब असम की पॉलिटिक्स को दबा रहे हैं, असम की पॉलिटिक्स को दबा रहे हैं, वहाँ पर जीत के आ रहे हैं, वहाँ की डोमिनेंस दिखा रहे हैं, तो वहाँ आसाम के नॉर्थ ईस्ट के लोगों ने कहा इन लोगों को पहचानो और वापस भेजो। और इसीलिए मोदी सरकार ने एक बिल लेकर आई है, पहले से ही इसकी बात हो रही है कि भाई आसाम में नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन बनाया जाए कि कौन लोग उस समय 1972 के काल में आए हुए हैं, आज ही रह रहे हैं और यहाँ का रिसोर्सों को चूस रहे हैं, खा रहे हैं, संसाधनों को लूट रहे हैं, संसाधनों को लूट रहे हैं। यहाँ पर क्या कर रहे हैं? यहाँ पर मेरे प्यारे प्यारे लालों, जिगर के टुकड़ों, एमपी बन गए हैं, एमएलए बन गए हैं और आसामी लोग, असम में रहने वाले लोग ही माइनॉरिटी बन गए, जिनकी जगह, जिनका सब कुछ वही अल्पसंख्यक बन के रह गए, जिनकी जगह, जिनका सब कुछ वही आज वहाँ माइनॉरिटी बन के रह गए। आज वो एमपी के रूप में, एमएलए के रूप में वहाँ जीत नहीं पा रहे, एमपी के रूप में जीत नहीं पा रहे।
एमपी के रूप में जीत नहीं पा रहे हैं वो। बाहर के आए हुए लोग एमपी एमएलए बन जा रहे हैं, वहाँ पर अवैध आसाम के अंदर अवैध घर बन गए हैं। तो एनआरसी, अब एनआरसी में कई लाखों लाखों लोगों के पास वीजा और डॉक्यूमेंट नहीं है। तो नेशनल सिटीजन ऑफ रजिस्टर है, जो रजिस्टर बनाया जा रहा है कि हम देखें कि कौन आदमी 1972 के बाद असम एकॉर्ड, असम समझौते के बाद जो बोडोलैंड के टाइम पर हुआ था, कौन व्यक्ति है जो, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कौन व्यक्ति है जो बाहर से आए हैं, उनकी पहचान की जाए और उनको बांग्लादेश वापस भेजा जाए। अब बताओ, क्या बांग्लादेश 1972, 74, 75 के बाद जो मुसलमान या हिंदू भी जो बांग्लादेश से आए हैं और उनको रहते रहते यहाँ पर, यहाँ पर मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, क्या यहाँ पर रहते रहते उन्हें 40 साल हो गए, उनको बांग्लादेश अब वापस लेगा? अगर वो लाखों की संख्या में लोग होंगे, if they are in a higher number, will Bangladesh will take them? Will Bangladesh will take them? क्या बांग्लादेश उनको वापस लेगा? 48 साल से जो आदमी वहाँ रह रहा है, क्या बांग्लादेश उनको वापस लेगा? The answer is no. तो क्या बांग्लादेश सरकार इस मुद्दे पर डरी हुई है कि इंडिया क्या करने जा रहा है? The answer is yes. क्या यह भी एक चुनौती है दोनों की रिलेशनशिप में? हाँ, यह भी एक चुनौती है कि भाई 48 साल पहले जो काम हुआ उसकी जिम्मेदारी आज इनके द्वारा क्यों ली जाए? Why the responsibility should be taken by them? उनके पास जिम्मेदारी क्यों ली जाए? जिम्मेदारी क्यों ली जाए? तो ऐसे ही क्योंकि बांग्लादेश एक मुस्लिम देश है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, it is a Muslim country. तो भारत में 18 करोड़ मुसलमान हैं और जम्मू कश्मीर में भी मुसलमान हैं। तो इनको क्या ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया में भारत की छवि ऐसी बनाने की कोशिश की गई है? पूरी दुनिया में ऐसी छवि बनाने की कोशिश की गई है क्या कि भारत में मुसलमान माइनॉरिटी हैं तो उनको दबाया जा रहा है, उनको तंग किया जा रहा है? The answer is yes. तो क्या उनको भी ऐसा लगता है बांग्लादेश में ज्यादा मुसलमान है कि उनके साथ अत्याचार हो रहा है? The answer is yes. उनको भी ऐसा लगता है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कि भारत दबाता है मुसलमानों को। ऐसे ही भारत के लोगों को क्या लगता है कि जो, जो वहां पर हिंदू रहते हैं उनको वहां से भगाया जा रहा है। तो क्या यह भी मुद्दा है? The answer is yes. और अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से, पाकिस्तान से जितने भी मुसलमानों को छोड़कर सताए हुए लोग हैं, मुसलमानों को छोड़कर अगर कोई माइनॉरिटी है तो उसको क्या भारत ले रहा है कि पाकिस्तान से कोई मुसलमानों को छोड़कर हिंदू, जैन, सिख वापस आता है तो क्या हम उसको ले रहे हैं? The answer is yes. हमने क्या बना रखा है? सिटीजन अमेंडमेंट बिल के तहत हम उनको नागरिकता दे रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। क्या दे रहे हैं? हम उनको नागरिकता दे रहे हैं, हम उनको नागरिकता दे रहे हैं। तो भाई दोनों ही जगहों पर अल्पसंख्यकों को लेकर वो हमारे बारे में कुछ और सोचते हैं, हमारे लोकल लोग कुछ और सोचते हैं। हमारे उनको ऐसा लगता है कि माइनॉरिटी की हत्या हो जाती है हिंदुस्तान में, मुसलमानों की, वो थोड़ा सा नाराज रहते हैं। ऐसे ही भारत के लोग वहां पर जो माइनॉरिटी है वो भाग भाग कर आ रही है, वो नाराज रहते हैं। तो there are some issues, कुछ चुनौतियाँ हैं, कुछ चुनौतियाँ हैं जो लोगों को लेकर है। फिर एक चुनौती है रोहिंग्या मुसलमान की। रोहिंग्या मुसलमान, हाँ, ये जो रोहिंग्या मुसलमान है इनको तंग किया जा रहा है, ऐसा आरोप लगता है, मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा आरोप लगता है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जिगर के टुकड़ों, कि म्यांमार, मैं आपको जल्दी ही म्यांमार पढ़ाऊंगा, कि म्यांमार की धरती पर से रोहिंग्या मुसलमानों को भगाया जा रहा है। तो घुस के हमारे यहाँ भी आ जाते हैं और यहाँ भी घुस जाते हैं। हमारे नॉर्थ ईस्ट के इलाके में, उत्तर पूर्व के इलाके में आ जाते हैं, उत्तर पूर्व के इलाके में आ जाते हैं, नॉर्थ ईस्ट के इलाके में आ जाते हैं और उससे फिर वही लोग इंडिया में भी प्रवेश कर जाते हैं। तो भारत में जब वो घुसते हैं तो भारत उनको म्यांमार की तरफ वापस भेज देता है, तो बांग्लादेश की तरफ चले जाते हैं। बांग्लादेश उनको म्यांमार की तरफ भेज देता है तो इंडिया की तरफ आ जाते हैं। तो इस रोहिंग्या मुसल रो, रोहिंग्या मुसलमान के मुद्दे पर क्या करना है, इसको भी लेकर दोनों देश चिंतित रहते हैं कि ये म्यांमार की प्रॉब्लम हमारे यहाँ आ रही है, हम क्या करें, इससे हमारे यहाँ आतंकवाद फैल सकता है। रोहिंग्या क्राइसिस, इनको खाना खिलाना है, इनको शेल्टर देना है, इनको ह्यूमन राइट देने हैं, वापस म्यांमार भेजना है, कैसे भेजेंगे? How we will send them to Myanmar. Myanmar पढ़ाऊंगा तो ये टॉपिक पढ़ाऊंगा आपको क्लियरली, तो ये भी एक मुद्दा है। अब एक ब्रेक ले लो, बाकी के इशू हम थोड़ी देर बात करेंगे। दस तेरह हुए, दस अठारह पर मिलते हैं, ब्रेक ले लो। We will assemble again at ten nineteen.
आइए। आगे बढ़े मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। आइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आवाज़ वगैरह सब ठीक ठाक है? Is my voice is very very okay? क्या मेरी आवाज़ एकदम ठीक है? यस। आइए आगे बढ़ते हैं। तो हमने देखा कि रोहिंग्या मुसलमान का भी मुद्दा है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, रोहिंग्या मुसलमान का भी मुद्दा है। और क्या मुद्दा है? और क्या मुद्दा है? और मुद्दा यह है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कि बांग्लादेश से, बांग्लादेश से मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बांग्लादेश में गौमांस खाया जाता है।
तो कई बार वहाँ के लोकल लोग भारत से, वहाँ के लोकल लोग मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, वहाँ के लोकल लोग क्या करते हैं, भारत से तस्करी करते हैं। किस चीज की मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? तस्करी करते हैं गौमांस की। नशीले पदार्थ भारत में लाते और देते हैं। नशीले पदार्थ, टॉक्सिक मटेरियल, चरस गांजा, चरस गांजा ये आते रहते हैं और हमारी सेना उनको पकड़ते टाइम गोली मार देती है। कई बार उनके नागरिक मार दिए जाते हैं, मर जाते हैं पकड़ते टाइम। तो उनको लगता है कि इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। हिंदी भारत बांग्लादेश सीमा पर many innocent people are killed in the hand of security forces along the India Bangladesh border, क्योंकि वह सुरक्षा बलों के लिए सीमा पार से घुसपैठ की कोशिश कर रहे होते हैं। They become difficult for security forces कि जो घुस रहे हैं वो आतंकवादी हैं या बांग्लादेशी हैं। If tried terrorist is trying to infiltrate in the border और, और they are citizen, तो कई बार धोखे में मर जाते हैं। इसके अलावा वहाँ पर गौमांस, अवैध हथियार की तस्करी भी चल रही है। ठीक है, आओ अब ये ये चैलेंज आ रहे हैं। और सबसे बड़ा चाइना चैलेंज क्या है? सबसे बड़ा चैलेंज एक और है मेरे प्यारे बच्चों। There was one more challenge, there was one more challenge, there is one more challenge, the growing, the growing influence of China. क्या चाइना इनको कुछ लोग इनको मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, चाइना यहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहा है, संबंध बना रहा है, यहाँ का बंदरगाह चटगांव बंदरगाह पर उसके वो आते हैं, द आंसर इज यस. सबसे बड़ा खतरा हम लोगों के लिए हो गया है चाइना। चाइना, चीन मेरे प्यारे प्यारे बच्चों का निवेश, उसकी चेक बुक डिप्लोमेसी हमारे लिए खतरे की घंटी बना रही। तो there is a cheque book diplomacy which is creating hurdle. China का खतरा है। चाइना निवेश बढ़ता जा रहा है। हमारे नेपाल में भी कल मैंने आपको बताया था, भूटान में भी, म्यांमार में भी घुस चुका है, श्रीलंका के अंदर भी घुस चुका है, और फिर हम बांग्लादेश से कहेगा इंडिया के साथ अच्छे संबंध मत बनाओ। तो चाइना का तो इन्फ्लुएंस हर जगह है, उसके, उसकी चीजें हमारे यहाँ आ रही है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। हमारे पड़ोस में हमारा दुश्मन आ रहा है और हमारा पड़ोसी उसको पनाह दे रहा है। The answer is yes. उसकी भी मजबूरियाँ हैं, लखन की मजबूरियाँ हैं कि उसे अमरीश पुरी से प्यार करना पड़ेगा, अमरीश पुरी से मेरे प्यारे प्यारे बच्चों प्यार करना पड़ेगा। तो ये है। तो क्या ये निकल जाएगा? क्या श्रीलंका हमारे हाथ से निकल जाएगा इन सब इश्यूओं के पीछे? ये चुनौतियाँ हैं। अब देखना ये क्वेश्चन मेरे प्यारे प्यारे लालों, जिगर के टुकड़ों, क्या ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा है? देखना सारे बच्चे। भारत बांग्लादेश के आपस में बड़े घनिष्ठ संबंध हैं, परंतु हाल के दिनों में इसमें कुछ चुनौतियाँ भी उत्पन्न हुई हैं। उन चुनौतियों का वर्णन करते हुए समाधान प्रस्तुत कीजिए। In India Bangladesh we have very very strong relationship, but there are some there are some challenges in recent past. Highlight them and provide solution. इसको हाईलाइट करो और उस समस्या का कैसे निदान होगा ये बताओ। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, उसका निदान सुन लो। अब थर्ड पार्ट, इस क्लास का तीसरे सेक्शन की तरफ आप आइए, तीसरे सेक्शन की तरफ आप आइए, जहाँ मैं आपको सारी चीजें क्लियर कराऊँगा कि भारत कहां-कहां उसकी मदद कर रहा है। हमारे पास कोरोना के टीके नहीं थे, हमारे पास पीईपी किट नहीं थी, पर हमने उनको भेजी, बांग्लादेश को भेजी, हाइड्रोक्लोरोक्विन भेजी, इसको बोलते हैं वैक्सीन डिप्लोमेसी।
वैक्सीन डिप्लोमेसी, वैक्सीन की मदद हमने की उनकी, वैक्सीन के ज़रिए उनकी मदद की, वैक्सीन के ज़रिए उनकी मदद की, ठीक है। फिर मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, हम उनके साथ और क्या सहयोग कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? हमने व्यापार बढ़े इसके लिए त्रिपुरा और मेघालय में उनके लोग आके अपने हाट लगाते हैं, अपनी चीजें बेचते हैं। जैसे साप्ताहिक बाजार होता है, वीकली फेयर होता है, साप्ताहिक बाजार होता है, वैसे ही हमने दो जगह मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, त्रिपुरा और मेघालय में ओपन बाजार लगाते हैं। आओ बांग्लादेशियों अपना सामान बेचो, हिंदुस्तानी लोग आके खरीदेंगे। और हमारे लोग भी बाजार लगाते हैं, बांग्लादेश आके खोलते हैं। तो इन दो सीमाओं पर हम व्यापार बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जो बेस्ट कांटेक्ट होता है किसी दुनिया के देश में शांति के लिए, वो मैंने आपको बताया था, पीपल टू पीपल कांटेक्ट होता है। पीपल टू पीपल कांटेक्ट, जनता और जनता के बीच जितना संवाद बढ़ाओगे, जितना डिबेट, डिस्कशन और ट्रेड बढ़ाओगे, मूवमेंट बढ़ाओगे, उतना ही चीजें आगे बढ़ेंगी। तो जितना भी आप व्यापार बढ़ाएँगे एक देश से दूसरे देश के बीच में, क्या बढ़ाएँगे? मिले लोग, घुलें, उतना ही देश में अस्थिरता आएगी। मैंने आपको बताया होगा सोशियोलॉजिकल लिबरलिज्म, सोशियोलॉजिकल लिबरलिज्म, सामाजिक उदारवाद, यही तो कहता है मेरे प्यारे प्यारे बच्चे। सोशल लिबरलिज्म यही तो कहता है, सामाजिक उदारवाद यही तो कहता है कि लोगों को बुलाओ, तो हम लोगों को मिला रहे हैं। फिर व्यापार कितना कर रहे हैं हम? हमारा आज की डेट में उनके साथ 10 बिलियन यूरो का व्यवहार है, अमेरिका के साथ एक बिलियन।
हम ट्रेड उनके साथ बढ़ा रहे हैं। इसके अलावा उनके यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा रहे हैं, शिपिंग सीमा हाट बना बढ़ा रहे हैं। We are increasing the Seema Haat, shipping, Indian economic zone बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम उनके साथ व्यापार बढ़ा रहे हैं। उन्होंने उनके साथ हमने मुक्त व्यापार समझौता भी किया हुआ है। क्या बात कर रहे हो? हाँ, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी किया हुआ है कि उनका माल हमारे यहाँ आता है, चाइना का माल भी आ जाता है उसी रास्ते। उनको हम क्या मेरे प्यारे प्यारे बच्चों बिजली दे रहे हैं? Are we providing them the bijli, the power? The answer is yes. Bharat के पास सरप्लस बिजली है तो हम हर साल उनको 1160 मेगावाट बिजली दे रहे हैं। इसके अलावा क्या भारत ने उनको कुछ पैसा भी दिया है क्या? क्रेडिट भी दिया है क्या? लाइन ऑफ क्रेडिट भी दी है क्या? कुछ पैसे उधार भी देते हैं क्या? The answer is yes. Sir ये लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है? लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है? What is this line of credit? इसका मतलब होता है कि हम पैसा देते हैं दान के रूप में। ये दान के रूप में दिया गया पैसा क्या होता है सर? ग्रांट्स, अनुदान। क्या होता है? अनुदान, ग्रांट्स, अनुदान होता है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जिगर के टुकड़ों। तो यानी दान में पैसा दे रहे हैं। हाँ जी, हमने उनको आज तक 8 बिलियन ग्रांट्स दे चुके हैं। तो इस अनुदान का वो क्या करते हैं? जब लाइन ऑफ क्रेडिट दी जाती है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तो लाइन ऑफ क्रेडिट दी जाती है एक ये नहीं कि हमने तुमको 10 रुपए दे दिए, अब तुम्हारा मर्जी है कि फिल्म देख लेना या छोले भटूरे खा लेना, नहीं। जब ग्रांट कभी दी जाती है या लाइन ऑफ क्रेडिट कभी दी जाती है मेरे प्यारे प्यारे लालों, जिगर के टुकड़ों, तो लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब होता है हमने स्कूल बनाने का पैसा दिया आप इस पैसे से विद्यालय ही बनाओगे। You will create a school out of it. हमने रोड के लिए पैसा दिया है, आप रोड ही बनाओगे। तो क्या भारत ने उनको आठ बिलियन डॉलर दे चुके हैं अनुदान के रूप में? The answer is yes. कि क्या करो, अपना रेलवे बना लो, शिपिंग बना लो, बंदरगाह का विकास कर लो, रोड, रेलवे, शिपिंग, पोर्ट, सभी को पैसा देते हैं हम। बांग्लादेश को भी देते हैं, भूटान को भी देते हैं, नेपाल को भी देते हैं, श्रीलंका को भी देते हैं। क्या भारत 20% गरीबी, गरीब देश और फिर भी पैसा दे रहा है? हाँ। अपने दोस्तों को अपने साथ रखना है, नहीं तो अमरीश पुरी, नहीं तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों अमरीश पुरी क्या करेगा? अमरीश पुरी अपनी तरफ मिला लेगा और फिर उनको, उनके रास्ते हमको तंग करेगा। जैसे आपने नेपाल में भी देखा होगा, you have seen in the relationship of Nepal, Kala Pani, Limpiyadhura, Lipulekh, सुस्ता क्षेत्र तंग कर रहा है। क्या पैसा देना पड़ता है? The answer is ये कि आप रेलवे, शिपिंग, बंदरगाह, रोड, रेलवे, शिपिंग, पोर्ट ये डेवलप कर लीजिए, प्लीज डेवलप that. के बाद क्या हम उनका इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि हम नॉर्थ ईस्ट का विकास करना चाहते हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, we want to connect through Bangladesh, we want to connect through our north eastern state. तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट के लिए क्या हम उनके यहाँ रेलवे लिंक डाल रहे हैं, बस चला रहे हैं? The answer is yes. अधोसंरचना बना रहे हैं उनके यहाँ? The answer is yes. क्या हम अखूरा अगरतला रेलवे तिन बना रहे हैं? क्या उनके जल पर ड्रेजिंग कर कर पाइपलाइन भी डाल रहे हैं, Bangladesh Bharat pipeline? The answer is, the answer is yes, डाल रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे, हम ये भी डाल रहे हैं। फिर क्या जी आपकी ट्रेनिंग तो लवासना में होगी? पहले इसी पॉइंट को क्लियर करो कि भाई रेलवे लाइन डाल रहे हैं, पेट्रोल की लाइन डाल रहे हैं, बस भी चला रहे हैं, क्यों चला रहे हैं सर?
वाई? हम क्या मतलब है हमारा उनके यहाँ चलाने का? हमारा सिंपल सा मतलब है उनके जरिए अगर हमने वहां पर सब कुछ कनेक्टिविटी सही कर ली तो हम अपने नॉर्थ ईस्ट तक क्या ले जा पाएंगे? उनके जरिए ही सड़कें, उनके जरिए ही रेल, उनके जरिए ही हाइड्रोकार्बन। और ये जो चिकन नेक कॉरिडोर है जहां चाइना से हमको खतरा आता है, Siliguri corridor, chicken neck corridor, इससे हम मुक्ति पा जाएंगे। We will create alternative, हम एक वैकल्पिक व्यवस्था का इसके जरिए मेरे प्यारे प्यारे लालों निर्माण कर पाएंगे। We will create a alternative system. That is why we are focusing on building a infrastructure, railway and bus services from Kolkata to various part of Bangladesh, and then in future we will move towards northeast states. ये रीजन है, बहुत जरूरी है north east, act east policy के लिए, एक्ट ईस्ट पॉलिसी के लिए बांग्लादेश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। We are highly dependent on them. ठीक है, और क्या कर रहे हैं भाई? आपकी ट्रेनिंग होगी लवासना में मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, your training will be done in LBSNAA. ये बांग्लादेश में जो सिविल सर्वेंट चुने जाते हैं इनकी ट्रेनिंग कहाँ होती है? लवासना में। क्या बात कर रहे हो सर? इनको भी ट्रेनिंग देते हैं हम, इनको भी सिखाते हैं। हाँ, अफगानिस्तान से लेकर बांग्लादेश से लेकर इनके 1800 सिविल ऑफिसर आए थे हमारे यहाँ। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट करते हैं हम इनका, क्षमता निर्माण और मानव संसाधन विकास। हमारे 1800 बांग्लादेशियों को हमने सिविल सर्वेंट सेंटर को ट्रेनिंग दी। क्या वो वहीं ट्रेनिंग होके जाते हैं कि कैसे देश को चलाना है, जैसे भारत चलता है, आईएएस ऑफिसर काम करता है तो क्या वहां भी वैसे ही काम करता है? The answer is yes मेरे बच्चों, yes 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 yes, कि वहां पर भी ऐसे ही काम। ठीक है। क्या भाई जुडिशियल एकेडमी के लोगों को भी, जो ये जज वगैरह बनते हैं, राज्य न्यायिक अकादमी के लोगों को भी क्या हमने ट्रेंड किया है? हाँ जी, 1500 Bangladeshi judicial officer, national judicial academy Bhopal में उनको भी ट्रेंड किया जाता है। बहुत बढ़िया। फिर क्या हम उनको वीजा में रिलैक्सेशन दे रहे हैं कि भाई भूटान में तो फ्री में लोग आ जाते हैं विदाउट वीजा, नेपाल में भी फ्री में आ जाते हैं विदाउट वीजा, पर क्या पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार से विदाउट वीजा हम इंडिया में एंट्री देते हैं? The answer is no. तो बार बार उनकी मांग होती है कि भाई बगैर किसी कागज चिट्ठी पत्री हमको आने दो, विदाउट किसी चिट्ठी पत्री हमको आने दो। तो क्या हम उसमें सपोर्ट कर रहे हैं? यस, इंडिया कोशिश कर रहा है कि लोगों को उदार नीता नीति अपनाई जाए, एप्लीकेशन आसानी से आ जाए और उनको सारी की सारी मदद दे दी जाए। अब आओ, हम बीबीआईएन कॉरिडोर को भी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई कोई रास्ता हो जाए चारों देशों के बीच में, नेपाल, भूटान, इंडिया, नेपाल, ये चारों देश तो हमारे क्लोज देश हैं, इनके बीच कोई व्यवस्था ऐसी हो जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर गिरियाट हो जाए। चारों देश भारत को बहुत मानते हैं, तीनों देश, बांग्लादेश, भूटान और नेपाल, बांग्लादेश, भूटान और नेपाल, तो हम बीबीआईएन का प्रयोग कर रहे हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात कर रहे हैं। तो ये सब इशू हैं जिनको हम देख रहे हैं। पाइपलाइन दी है, भारत ग्रांट दे रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है, और भारत उनके साथ तीस्ता का नदी और चौवन नदियों पर भी आगे बढ़ा रहा है। इसके अलावा हमारे यहाँ उनके साथ एक लैंड का बहुत बड़ा इशू था, उनका लैंड बॉर्डर हमारे साथ बहुत लंबा है मेरे प्यारे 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 बच्चों, चार हजार नौ सौ सात किलोमीटर। उनको भी हम सॉर्ट आउट हमने कर लिया। अब देखो इंडिया को और क्या करने की जरूरत है भाई, जितने प्रोजेक्ट इंडिया चला रहा है उनको टाइम पर पूरा करे। वैक्सीन डिप्लोमेसी हमने दी है, सबसे पहले उनको पहुंचाया, और हम सारी चीजों को उनको मुहैया करा रहे हैं, सारे विवादों को हम कर रहे हैं। इवन इंडिया ने इस साल शेख मुजीबुर रहमान की, आपने देखा होगा शेख मुजीबुर रहमान के लिए कई सारे प्रोग्राम इंडिया में आयोजित किए गए। We have made many laws उनकी हमने इस साल जो ये twenty twenty one, twenty twenty two India में भी जो इनके पिताजी के ऊपर इस साल विशेष पर्व मनाए गए हैं, सम स्पेशल पर्व हैज बीन ऑर्गेनाइज्ड, बहुत सारी चीजें हमने की हैं, तो वैक्सीन डिप्लोमेसी की है और हम और भी मजबूत करने की बात कर रहे हैं, एक्सपोर्ट बढ़ाने की बात कर रहे हैं, इंपोर्ट बढ़ाने की बात कर रहे हैं। तो भैया रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको और आगे बढ़ाने की जरूरत है। अब देखो ये सवाल यूपीएससी पे जो सवाल आएगा क्या आपसे हो रहा है। देखो भारत बांग्लादेश ने ये आपस में बड़े घनिष्ठ संबंध हैं, परंतु हाल के दिनों में इनमें कुछ चुनौतियाँ भी उत्पन्न हुई हैं। उन चुनौती का वर्णन करते हुए समाधान प्रस्तुत कीजिए। In India Bangladesh relationship, we have a very strong bilateral relationship, but there are some challenges as well in, in the recent part. Highlight them and provide solution. ऐसा नहीं है सिर्फ चैलेंजेस हैं, हम दे रहे हैं। अब इसके नोट्स, बांग्लादेश के नोट्स, नेपाल के नोट्स, भूटान के नोट्स मैं डाल दूँगा, मैं डाल दूँगा मेरे प्यारे प्यारे बच्चों टेलीग्राम पर, आप उनको देखना, हमारे द्वारा डले डले हुए होंगे, उनको पढ़ना, उसमें से नोट्स बनाना। पूरे आईआर में जो इस साल क्वेश्चन आएँगे वो आपसे होंगे। कल हम बहुत बड़ा मुद्दा लेंगे, कल म्यांमार का, जिससे इस साल सवाल आना ही आना है, पीटी में भी आना है और मेंस में भी आना है। तो we will take a very very special मुद्दा। नोट्स आपको मिल जाएँगे हमारे आंसर राइटिंग के, जीएस के, ऑप्शनल के कोर्स चलते रहते हैं। कोई भी आपको कोर्स करना हो और या एडमिशन लेना हो, जहाँ पर भी जिस भी प्लेटफॉर्म पर मैं पढ़ाता हूँ, तो आप मुझसे संपर्क कीजिए। You can always contact us on this number for admission. ठीक है, तो आज की क्लास में यहीं विदा लेता हूं। आप पर सरस्वती माता की कृपा बनी रहे और कल साढ़े दस बजे डाउट क्लियरिंग क्लास होगी, सब आएँगे। मैसेज कर देना जो भी डाउट क्लियरिंग क्लास करना चाहते हैं। Tomorrow there will be a doubt clearing class. तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरे बच्चों। सरस्वती माता का नंदन करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। बहुत खुश रहिए, बहुत आनंद में रहिए। सरस्वती माता की कृपा आप पे बनी रहे, बहुत खुश रहिए। माँ बाप की सेवा कीजिए, दादा दादी की सेवा करिए और आईएएस की परीक्षा को पास करिए। Thank you very much. God bless you. Bye bye bye.